वर्ल्ड हाइस्ट पोस्ट अफिस 14,567 फीक वल्कम टू हिक्किम गुद मानिंग फ्रेंड्स गुद मानिंग फ्रम काजा कल हम पीचम प्रिज होके आये थे आज हम जा रहे हैं हिक्किम लांजा कावर करने के लिए यहाँ पे तो टंड बहुत ज्यादा है यहाँ से आपका हिक्किम जो है 16 किले मेटर डिस्टेंस पे है टाइम अभी लगबग 743 हो रहा है अभी तक कुछ रड़ी नहीं हुआ हूँ रड़ी होके फिर यहां से निकलते हैं रासा यहां से थोड़ी दूर तक दे मी रहेगा यहां पर हमको डैवर्शन पॉइंट मिलेगा वहां पर फिर मैं गोपरान करता हूं यही डैवर्शन पॉइंट है तो मैं इस आया हूँ कल हम इसी रास्ते से हम चीचंप रिज गये थे अब यहां से हमको उपर जाना होगा चले फिर चलते है राइट सेट आपको सेम व्यू है कल की व्लाग में आपने देख लिया होगा सेम स्नो कवर्ड मॉन्टेंज आज भी वही है अभी हमको सामने जो पहाड जाना होगा क्रास करके उस तरफ जाना है यहां पर दिखिए उपर से बहुत सारे पत्तर गिर रहे हैं यह जो सामने आपको जो रास्ता दिख रहे हैं वो कल जो उसी रास्ते सम गए थे नीचे वाला जो रास्ता है यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारे पत्तर गिरा हुआ हैं उपर से ही गिरा हैं सब इसलिए यहाँ पर साइड में कुछ दिवा टैप का बना रहे हैं पूरा मिट्टी वाला पहाड हैं यह बड़े बड़े पत्तर भी आदा दूर तक आके रुख गया हैं उपर आप देख सकते हो वो कभी भी गिर सकता हैं नीचे की तरफ यहाँ पर देखिए रास्ता किता कतरनाख होता जा रहे हैं यहाँ पर एक डैवर्शन आ गया अगर आप सीधा जाओगे तो लांजा जाओगे अगर ओपर की तरफ जाओगे तो हिक्किम जाओगे एक्चली हम यहाँ पर दोनों रास्ते से जा सकते हैं सीधा वाला जो रास्ते उससे भी जा सकते हैं अभी जो मैं जा रहा हूं इस रास्ते से भी जा सकते हैं एक्चली मैं प्लान ऐसा कर रहा हूं पहले अभी यहां से हिक्किम जाओगा हिक्किम जाके हिक्किम से फिर लां मिलेंगे मतले पूरा सर्क्यूट है यहां से यहां पर आप देख सकते हो पूरा स्लश बना हुआ है आई सोर मिट्टी मिलके खतरनाक रास्ता है इसा लग रहे हैं यह रास्ता पूरा आफ रोडिंग ही होगा क्योंकि कहीं पे भी कुछ भी नजर नहीं आ रहा है कुछ अच्छा रास्ता लेफ्ट सेड आप देख सकते हो पूरा इस जमा हुआ है पहाड चड़ते हुए जा रहे हैं उपर की तरफ पिकिम में हमको हाइस टू पोस्ट आफिस मिलेगा सो हाइस टू पोस्ट आफिस देखने के लिए जा रहा हूँ सामने का नजरा आप देख सकते हो पूरा वैट वाश हो गया लेफ्ट सेड जो पाहाड आपको दिख रहे हैं वहाँ तक हमको जाना होगा अब यह उपर चड़ते हुए जा रहे हूँ यहाँ पे तो पूरा आफ रोडिंग है यह रास्ता अभी तक तो आफ रोडिंग ही आ रहे हैं कोई पक्का रोड तो है नहीं यहाँ पे मिट्टी वाला रास्ता है यहाँ से आपको काजा सीटी दिख रहा होगा वही से हम आये थे अभी इतना ओपर तक पहुंच गया है वहाँ पे पूरा जो मकान वगएर आपको छोटा छोटा जो है वो मकान है वो सब जो आपको दिख रहे हैं वहाँ पे पूरा पेंटिंग जैसा लग रहा है अब इसी रास्ते से हमको आगे जाना होगा रास्ता देखिए कितना कत्रनाक है चोटे चोटे पत्तर है और यहाँ पे स्लोप भी जादा है तोड़ा सा केरफुली चलाना होगा ने तो बाइक फिसलने के चांसे जादा है यहाँ पे देखिए यह पाहड रैट सेट में एक छोटा सा पत्तर टाइप का है मगर आप रास्ता देखिए पूरा छोटे चोटे पत्तर है और बाइक फिसलने का चांसे भी जादा है यहाँ पे रास्ता देखो कैसे जा रहे हैं पाहड के साड़ बे साड़ बहुत ही डेंजरस रास्ता है, बहुत ही पतला सा है, और थोड़ा सा भी बाई किदरोदर स्कीडों के तो सीधा आप देख सकतो रैट सेट में कितना बड़ा खाई है, सीधा जाके हम काजा सीटी पहुंच जाएंगे यहां से, डेरेक्ट, ज्यादा कुछ टेंक्शन लेने की जरूत नहीं है, यहां पर कुछ तो आ गया, जंड़ा वंड़ा लगावा है यहां पर, पता नहीं क्या है यह, कुछ भी आइडिया नहीं है, हो सकता है, हाइस्ट पॉइंट है, इसलिए यहां पर कुछ तो जंड़ा लगा हुआ होगा पुरा रास्ता देखो, पहड के साइड से कैसे जा रहा है यहां पर दीखे, सीधा स्टीब डाउन है यहां पर, मुझे तो बहुत डर लग रहा हैं यहां पर, क्यूंकि, छोटे छोटे पत्तर हैं, बाइक भी स्किट कर रहा हैं, इसके कारण थोड़ा सा डर लग रहा हैं, मगर कोई बात नहीं, किसी भी तरीकेस हम निकल गए हैं, आपको गोप्रो में तो कुछ समय में नहीं आएगा, मगर आक्चली यहां पर, बहुत सारे पत्तर पड़ा हुआ हैं, सड़क के उपर, इसके कारण बाइक बाइक बहुत स्किट कर रहा हैं, और बीच में ऐसा आप आपको अजाता है, इसा बहुत सारे सलश वाले एरिया हैं इस रास्ते में, मैंने तो एक-दो ही आपको दिखा आय था, मगर इसा बहुत सारे हैं, कि यह मिट्टी वाला रास्ता हैं, इसके कारण यहां पर आयसा और मिट्टी मिलके सलश बन रहा है, यहां पर कुछ लोग खड़े हैं पताने यहां पर क्या है कामिक हाइस्ट मॉटरबूल विलेज इन दो वर्ल्ड वहाँ पर मुझे हिक्किम दिख रहा है यहां से पूरा स्नो कवर मॉन्टेंज अभी बस दो तिन किलेमेटर और चलना होगा फिर हिक्किम फोस्ट अफिस हम पहुंच जाएंगे यहां पर रास्ता अगी है पूरा आफ्रोडिंग वाला पैच है मगर उतना खतरनाक आफ्रोड बहुत बड़ा खतरनाक आफ्रोड तो नहीं है बस दिक्क्यत यह है सड़क के ऊपर छोड़-छोड़़ पत्तर आ गया इसके कारण दिक्कत हो रहा है बाकी इतना कोई खतरनाक टाइप का तो कुछ है ने बहुत बड़ा आफ रोड़िंग टाइप का लफ्ट सेड आप देख सकते हो पूरा स्नो का वाड़ है पूरा पाहाड स्नो से डखा हुआ है तो हम पहुंच गया है हिक्किम पोस्ट आफिस मेरे रेट सेड में आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ बूर्ड वगएरा लगा हुआ है हाइस्ट पोस्ट आफिस ऐसा करके आगे चलते हैं वहाँ पे फूटो सेशन वगएरा कर लेते हैं थोड़ा बहुत वर्ल्ड हाइस्ट पोस्ट आफिस 14567 फीट अक्चली फोस्ट आफिस के लिए हमको नीचे जाना होगा यहां पर भी आपको postcard मिल रहा है मगर post office actually नीचे है इस राश्चे से हमको नीचे जाना होगा यह सामने जो मकान दिख रहा है यह नहीं है उसके पीछे है actually post office इस कच्चे वाले राश्चे से हमको नीचे जाना होगा डलान जादा है थोड़ा सा कथरनाक टाइप का लग रहा है आराम आराम से जाना होगा महाँ से मैं अभी यहां तक का आ गया हूँ अभी भी जाना है post office के लिए इस राश्चे से यहां पर मकान दिख रहे कैसा है बै कहा पर है post office post office कहा पर है post office यहां पर कितने मकान है मकान कितने है यहां पर यहां पर 30 मकान है 4 पांची तो दिख रहे हैं यहां पर नीचे है नीचे और है यह रहा world's highest post office यह है highest post office साइद यहां से entry नहीं है पीचे से होगा उस तरफ चलते हैं working hours 10 a.m. to 1 p.m. 1 p.m. to 2 p.m. lunch 2 p.m. to 4 p.m. इस तरफ जाना होगा यह है post office यह है post office यह है post office आजी शू के साथ आ सकता नहीं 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 चूस तरफ नहीं आ सकती है final एक post card करेज लिया हूँ अंदर प्रदेश को भेज रहा हूँ यहां से चलिए फिर post card को post dubbe के अंदर डाल देते हैं अंधर प्रदेश अंदर प्रदेश को यह है अंदर प्रदेश